काउंसिल की गोष्णा की थी इन चार वर्षों में ये हमारी रणनेतिक साज़ादारी को और सुद्रज करने के प्रभावी माध्यम के रूप में उभरा है मुझे खुशी है कि इस काउंसिल के अंतरगत दोनों कमिटी की कई बैटे के हुई है जिनसे हर खेत्र में हमारा आपसी सयोग नरंतर बढ़ रहा है बदलते समय की जरुतों के अनुसार हम हमारे समंधों में नए और आधुनिक आयाम जोड रहे हैं भारत के लिए साउदी अरब हमारे सबसे महत्वपून स्ट्राटेजिक मांटन में से एक है बिश्वकी दो बड़ी और तेज गती से बढ़ने वाली अर्थववस्थाओं के रूप में हमारा आपसी सयोग पूरे खेत्र की शांती और स्थिर्था के लिए महत्वपून है His Royal Highness के साथ बैटक के हमने हमारी करीबी साज़ेदारी को नेक्स्ट लेवर को ले जाने के लिए कई इनिशेटिव की पहचान की है आज की हमारी बैटक से हमारे समंधों को एक नई उर्जा एक नई दिशा मिलेगी और हमें मिलकर मानोता की भलाई के लिए काम करते रहने की प्रेणा मिलेगी कल हमने मिलकर भारत पस्टिम एशिया और यूरोप के बीच एकोनोमिक कोरिडोर स्थापित करने के लिए आतिहाशिक शुरुवात की है इसी कोरिडोर से केवज दोनों देशों ही आपस में नहीं जोड़ेगा परंतों एशिया पस्टिम एशिया और यूरोप के बीच आर्थिक सयोग उर्जा के विकास और डिजिटिविटी को बल देगा यूर रोयल हाइनेस आपके नित्रुतों में और आपके बीजन प्वेंटी थर्टी के माद्यम से साउदी अरब जिस तेजी से आर्थिक और सामाजिक प्रगति कर रहा है उसके लिए मैं रदय से आपका बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ साउदी अरब में रहने वाली भारतियों के हितों की सुरक्षा और उनके कल्यान के लिए आपकी प्रतिवत्रता के लिए हम आपके बहुत-बहुत आभारी हैं भारत और साउधी अरब की मित्रता, छेत्रिय और वैस्विक स्थिर्ता, सम्रद्दी और मानव कल्याण के लिए महत्वपून है। अमन तरिख करता हूँ अमन तरिख करता हूँ अपराइश्ड और पोर्पराइश्ट्टा, करते हैं तो ए अपरतूश्टी को भी अपरतूश्टी और तो धोज़ भीने अबारतु हूँचित्टा, अज़ मानवेज और आग गीन है। आग धन। the Middle East, India, and Europe, which require that we work diligently in order to create it into a reality. The Indians in Saudi Arabia had a large part in the economic growth of Saudi Arabia. Today they are 7 percent of the population of Saudi Arabia, and we consider them to be a part of Saudi Arabia. We watch and take care of them like we take care of our own citizens. We hope that this Council will meet the aspirations of our people, and we wish us success. . . . .